हलो दोस्तों आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर और आज की इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ जूम पर आने वाले नए पांच फीचर्स की जी हाँ अगर आप भी जूम इस्तेमाल करते हैं वीडियो कांफिस में यूज करते हैं आप परसनल चैट के देखिएगा जूम ने आज पांच बहुत ही इंट्रस्टिंग नए फीचर्स अनाउंस किये हैं जो आने वाले टाइम में यानि कि एक हफते से लेकर अगले एक महिने के बीच में जूम पर आपको मिलेंगे इनमें सभी फीचर्स के बारे में आपको बताने वाला हूँ और बिसिकली जूम एप्स यानि कि आप जूम मिटिंग के अंदर ही आप अपनी पसंदीदा एप को इस्तमाल कर पाएंगे काफी सारी एप्स हैं जो आप इंटिग्रेट कर पाएंगे जैसे वाइट बोर्ड है लाइव ट्रांस्क्रिप्ट है और भी धीरे धीरे करके बहुत स सारी एप्स को जूम में इंटिग्रेट कर दिया जाएगा जैप्स का इसे नाम दिया गया है और आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर रिकॉर्ड बटन के साथ जैप्स का आपको एक आप्शन मिलेगा जहां पर आप ब्राउज ऑल जैप्स पर जाकर जो भी अविलेबल उनको देख सकते हैं जो भी आप चुनेंगे उसमें आप अपना लॉगिन आपको एक बरी करना होगा और उसके बाद वो एप जो है वो जूम के आपके लॉगिन के साथ इंटिग्रेट हो जाएगी और विदिन जूम आप उस एपको इस्तमाल कर पाएंगे दूसरे फीचर रहे है यह एक लासरूम के लिए और कोट्स के लिए बहुत ही इंटरस्टिंग रहेगा जैसा कि आप अपने वीडियो पर इस समय देख सकते हैं स्क्रीन पर एक क्लासरूम सीन को यूज करके किस तरीके से पाटिस्पेंट को एक क्लासरूम में शो किया गया है तो अपने आ स्क्रीन पर आपने कंप्येटर की स्क्रीन पर देख सकते हैं यस-कैर इस तरीके के अलग-अलग protect य एक तरीके से रेक्शन भी एड़ किये अगए है यह feature सभी को मिलना users को मिलना शुरू हो जाएंगे और यह free और paid account दोनों के लिए available होंगे और ऐसा नहीं है कि सिर्फ free users के लिए यह paid users के लिए यह सभी के लिए features available होंगे अगले feature की मैं बात करूं तो बहुत important है security के perspective से end-to-end encryption encryption जूम में आपको मिलने लगेगा और जैसा मैंने बताया कि यह भी paid और एक तरीके से free users सभी के लिए available होगा end-to-end encryption आपकी device से होगा तो हो सकता है अगर आप end-to-end encryption को enable करेंगे तो हो सकता है कुछ feature जो on cloud आपके चलते हैं वो ना चलें बढ़ हाँ end-to-end encryption within your device होगा और आप अपना code चाहें तो security code किसी के साथ share करें या ना करें उसके उपर भी काफी कुछ depend करता है और end-to-end encryption यहाँ पर आपको zoom में मिलेगा साथ ही साथ अगर आपको यह verify करना है कि call end-to-end encrypted है नहीं या जिस meeting में आप हैं वो end-to-end encrypted है नहीं तो यह जो sign आप अपनी screen पर अभी देख रहे हैं यह एक तरीके से zoom के end-to-end encryption का proof होगा तो zoom में अभी free users के लिए और सभी के लिए end-to-end encryption होगा और यह भी अगले हफते से rollout होना शुरू हो जाएगा यानि कि सभी users को यह मिलना शुरू हो जाएगा उसके बाद सबसे interesting जो इस event में zoom ने feature launch किया हाला कि यह इंडिया में अभी available मैंने try किया तो मुझे नहीं मिला बट on zoom करके इन्होंने एक product launch किया है on zoom basically एक तरीके से आपको एक platform देगा एक host बनने का जहाँ पर आप अपनी zoom meeting को monetize कर पाएंगे यानि कि आप host बनने के लिए आपको apply करना होगा और अभी यह US के लिए enable किया है और जैसे ही आप apply करेंगे और आपके application अगर accept हो जाती है तो आप अपने जो भी event आप कोई meeting कर रहे हैं या कुछ भी आप live telecast कर रहे हैं उसके आप ticket sell कर पाएंगे और अगर आप host नहीं है अगर आप ऐसे attendee join करते हैं तो आप देख सकते हैं जब आप अपने on zoom account पर login करेंगे तो अलग-अलग events, अलग-अलग categories में आपको event दिख जाएंगे जिन में सो सकता है कुछ paid event हो, कुछ free event हो और वहाँ पर जाकर आप अगर कोई paid event है तो किसी भी debit card या credit card से उस event की ticket एक तरीके से virtual ticket purchase कर पाएंगे और फिर आप उस event को join कर पाएंगे तो यह अपने आप में एक बहुत ही interesting feature है और बहुत जल्द उमीद है कि यह इंडिया में भी आएगा क्योंकि यह तरीके से नया आपको जो भी webinar करते हैं या भी जैसे lockdown के time से काफी जादा webinar भी popular हो गए है और बहुत सारे लोग online classes भी लेते हैं तो उनके लिए भी एक अच्छा platform यह होगा जहांपर वो on zoom पर जाकर के अपनी classes को monetize कर पाएंगे अपने content को monetize कर पाएंगे तो यह बड़ा एक interesting feature यह zoom ने announce किया है अभी यह आप जाकर के check कर सकते हैं beta version इसका available है बट इंडिया में इसके availability और host बनने के लिए एक और खास चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा आपके पास zoom का paid account होना चाहिए यानि free account user यहाँ पर host बनने के लिए apply नहीं कर सकते तो आपके पास जरूरी है कि paid account हो zoom का तो अगर आप भी एक host बनना चाहते हैं और अपने content को monetize करना चाहते हैं या अपने webinar या अपनी classes को monetize करना चाहते हैं तो आपके पास भी zoom का paid account होना चाहिए तो ये सारे जो feature हैं ये zoom ने आज announce किये हैं और काफी सारे इन में से interesting जो ये feature हैं ये धीरे धीरे in fact अगले हफते से मिलना शुरू हो जाएंगे तो ये अपने आप में बहुत ही interesting होगा मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तो ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe कीजे इस वीडियो को like कीजे साथ ही साथ अपना feedback आप मुझे comment section में ज़रूर बताइएगा धन्यवाद दोस्तो जैह